नमस्कार, मैं हूं दिव्या, Bihari news में आपका स्वागत है। आज 28 जनवरी दिन रविवार। खबरों के बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। दसवीं बारहवीं के बच्चों के लिए बिहार बोर्ड ने जारी किया यह फरमान। जोरम के वापस सिनेमा घरों में रिलीज होने पर मनोज वाजपेयी ने जताई खुशी। राजद बैठक के बाद सांसद Manoj Jha का बयान आया सामने। इस वजह से यूट्यूब ने हजार से भी अधिक वीडियोस अपने प्लेटफॉर्म से हटाए। रणजी ट्रॉफी, बिहार ने किया कमाल, केरल को कर दिया ढेर, बना ली इतने रनों की बढ़त। अब चलिए बढ़ते हैं बिहार के अब तक के 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। ISRO ने दसवीं पास युवाओं के लिए निकाली भर्ती। भारतीय अनुसंधान अंतरिक्ष संगठन यानी ISRO में नौकरी की इच्छा रखने वाले युवाओं के लिए अच्छी खबर है। दरअसल ISRO द्वारा Scientist या Engineer, Technician, Technical Assistant, Driver समेत कई पदों पर भर्ती आई है। आवेदन करने की अंतिम तारीख 16 फरवरी 2024 है। इच्छुक उम्मीदवार इसके आधिकारिक वेबसाइट isro.gov.in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। इस आवेदन के लिए यदि पात्रता की बात करें तो उसके लिए जरूरी है कि आपने दसवीं या आईटीआई या संबंधित क्षेत्र में बीएससी या इंजीनियरिंग में डिप्लोमा या बीई या बीटेक या एमई या एमटेक या एमएससी आदि किया हो। उम्मीदवारों की उम्र सीमा अठारह वर्ष से लेकर पैंतीस वर्ष तक तय की गई है। हालांकि इससे संबंधित अधिक जानकारी के लिए आप इसके आधिकारिक वेबसाइट पर जा सकते हैं। दसवीं बारहवीं के बच्चों के लिए बिहार बोर्ड ने जारी किया यह फरमान। अब बस कुछ दिनों में ही बिहार बोर्ड के दसवीं और बारहवीं के बच्चों की परीक्षा आयोजित होने वाली है। स्कूलों में बोर्ड परीक्षा के लिए बच्चों के बीच एडमिट कार्ड का वितरण भी शुरू किया जा चुका है। अब इसी बीच बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा बिहार बोर्ड परीक्षा 2024 के लिए परीक्षार्थियों के प्रवेश और गेट बंद होने के समय की घोषणा भी की जा चुकी है। बता दें कि परीक्षार्थियों को परीक्षा शुरू होने से आधे घंटे पहले तक ही परीक्षा केंद्रों पर प्रवेश मिल जाएगा। ऐसे में परीक्षा शुरू होने के आधे घंटे पहले परीक्षा केंद्र के गेट भी बंद कर दिए जाएंगे। इसलिए जरूरी है कि आप सही समय पर अपने परीक्षा केंद्रों पर पहुंचे। बिहार बोर्ड द्वारा कहा गया है कि देरी से आने वाले परीक्षार्थियों को की परीक्षा भवन में प्रवेश की अनुमति नहीं मिलेगी। बता दें कि बिहार बोर्ड ने यह फैसला प्रश्न पत्र वायरल होने जैसी घटनाओं को लेकर किया है। बिहारी पहचान में आज हम बात करेंगे Dr. Bindeshwari Pathak के बारे में। इन्होंने अपनी प्रसिद्ध सुलभ शौचालय की शुरुआत के साथ सुलभ इंटरनेशनल संस्था की स्थापना और भारत में स्वच्छता एवं स्वास्थ्य की दिशा में सुधार और सामाजिक परिवर्तन को लेकर पाई है। इनका जन्म बिहार के रामपुर प्रांत में 2 अप्रैल वर्ष 1943 में हुआ था। इन्होंने बिहार गांधी जन्म शताब्दी समारोह में एक प्रचारक के रूप में भी काम किया था। हालांकि अभी एक बार फिर से ये लोगों के बीच चर्चा का विषय बने हुए हैं, क्योंकि इन्हें भारत सरकार द्वारा इस गणतंत्र दिवस के अवसर पर पद्म विभूषण से नवाजा गया है। इन्होंने अपना पूरा जीवन उन लोगों के लिए बेहतरी के लिए समर्पित किया जिन्होंने जिन्हें समाज में अछूत माना जाता था।
15 अगस्त वर्ष 2023 में इन्होंने दुनिया को अलविदा कह दिया। बेगूसराय जिले में दसवीं पास युवाओं के लिए इस दिन हो रहा रोजगार मेले का आयोजन। प्रदेश के बेगूसराय जिले में बेरोजगार युवाओं के लिए एक दिवसीय रोजगार मेले का आयोजन किया जा रहा। यह मेला 2 फरवरी को जिले के आईटीआई मैदान में लगेगा। इसका समय सुबह 11 बजे से लेकर शाम के 4 बजे तक संयुक्त श्रम भवन में है। बता दें कि इस बात की जानकारी बेगूसराय नियोजनालय द्वारा दी गई है, जहां बताया गया है कि श्रम संसाधन विभाग की तरफ से युवाओं के लिए इस मेले का आयोजन किया जा रहा है। जिस भी युवाओं का चयन इस जॉब कैंप के माध्यम से किया जाएगा, उन्हें प्रदेश और देश के कई हिस्सों में रोजगार करने के मौके दिए जाएंगे। इस आयोजन में दसवीं और बारहवीं पास से लेकर आईटीआई, डिप्लोमा और ग्रेजुएशन पास युवा भी भाग ले सकते हैं। बेगूसराय नियोजन पदाधिकारी राणा मितेश के मुताबिक निजी क्षेत्र की company Quess Corp limited Begusarai श्रम कार्यालय में बार बेंडिंग और स्टील फिक्सिंग की 50 सीटों पर फॉर्म वर्क कारपेंट्री की 50 सीटों पर बेरोजगार युवाओं को रोजगार देने का काम कर रही है। विभिन्न पदों पर चयनित युवाओं को अठारह हजार रुपए से लेकर बाईस हजार रुपए तक के वेतन दिए जाएंगे। साथ ही वेतन के अलावा और भी अन्य सुविधाएं मुहैया करवाई जा सकती हैं। रणजी ट्रॉफी, बिहार ने किया कमाल, केरल को कर दिया ढेर, बना ले इतने रनों की बढ़त। पटना के मोइनुल हक स्टेडियम में बिहार और केरल के बीच खेले जा रहे रणजी मैच के दूसरे दिन बिहार ने जहां पांच विकेट के नुकसान पर 270 रन बनाए, वहीं केरल की टीम महज 227 रनों पर ही सिमट गई, जिसके बाद बिहार के 43 रनों से बढ़त मिल गई है। बिहार की तरफ से सकीबुल गनी ने तेरह चौके और दो छक्कों की मदद से नाबाद 120 रन बनाए। वहीं केरल की तरफ से अखिन और श्रेयस गोपाल ने दो दो विकेट और जलज सक्सेना ने एक विकेट झटके। वहीं केरल ने पहली पारी में 10 विकेट के नुकसान पर 227 रन बनाए, जहां श्रेयस गोपाल ने 21 चौके और एक छक्के की मदद से एक रन बनाए हैं। जहां बिहार की तरफ से गेंदबाजी करते हुए हिमांशु सिंह ने चार, वीर प्रताप सिंह ने तीन और विपुल कृष्णा ने तीन विकेट अपने नाम किए हैं। सड़सठवीं बीपीएससी पास नवनियुक्त पदाधिकारियों की वरीय उप समाहर्ता के पद पर हुई तैनाती। जिन भी अभ्यर्थियों ने बिहार लोक सेवा आयोग के सड़सठवीं संयुक्त प्रतियोगिता को पास किया था, उन्हें प्रशासनिक सेवा में जिम्मेदारी सौंपी गई है। इस जिम्मेदारी के तहत उन्हें प्रशासनिक सेवा में वरीय उप समाहर्ता का पद दिया गया है। सामान्य प्रशासन विभाग द्वारा इसकी अधिसूचना भी जारी की जा चुकी है। आने वाले पंद्रह दिनों के अंदर ही इन नवनियुक्त पदाधिकारियों को योगदान देने की बात कही गई है। इन नवनियुक्त पदाधिकारियों को लेकर सामान्य प्रशासन विभाग द्वारा लिस्ट भी जारी की गई है, जिसके तहत vaishali के रहने वाले शिवम वत्स को पटना में तैनात किया गया है। इनके अलावा पटना के रहने वाले अमन आनंद की तैनाती vaishali जिले में की गई है। jehanabad की निकिता कुमारी को गया जिले में तैनात किया गया है। वहीं झारखंड की अंकिता चौधरी को भागलपुर भेजा गया है। वहीं बांका में अपेक्षा मोदी की तैनाती की गई है। ऐसे ही अन्य कई जिलों में भी इन नवनियुक्त अधिकारियों की तैनाती की गई है।
इस वजह से यूट्यूब ने हजार से भी अधिक वीडियोस अपने प्लेटफॉर्म से हटाए। अभी हाल में ही हजार से भी अधिक वीडियोस यूट्यूब ने अपने प्लेटफॉर्म से हटाए हैं। इसके पीछे की सबसे बड़ी वजह है इन वीडियोस के स्कैम की। दरअसल ये सभी वीडियो एआई तकनीक के उपयोग से बनाए गए थे। कंपनी ने इस संबंध में बताया कि वह इन एआई आधारित सेलिब्रिटी स्कैम एड से निपटने का पुरजोर प्रयास कर रहे हैं और इसके लिए संसाधनों में निवेश भी कर रहे हैं। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक यूट्यूब ने इनमें टेलर स्विफ्ट, स्टीव हार्वे और जो रोगन जैसे कई प्रसिद्ध हस्तियों के मेडिकेयर स्कैम को बढ़ावा देने वाले भ्रामक विज्ञापन बनाने के लिए एआई का उपयोग किया था और इन वीडियो को दो मिलियन बार देखा गया। ऐसे में यह वीडियो यूजर्स के साथ साथ मशहूर हस्तियों दोनों को ही प्रभावित कर रहा था, जिसके बाद यूट्यूब ने इस तरह की कार्रवाई करते हुए इन वीडियोस को अपने प्लेटफॉर्म से हटा दिया। बिहार पैटर्न में आज हम बात करेंगे बिहार योग विद्यालय के बारे में। यह बिहार के munger में स्थित विश्व का प्रथम योग विश्वविद्यालय है। यह विश्वविद्यालय पर्यटकों के बीच गंगा दर्शन के लिए प्रसिद्ध है। इसकी स्थापना वर्ष उन्नीस में हुई थी ताकि विश्व को योग की प्राचीन विद्या की शिक्षा दी जा सके। इससे श्री सत्यानंद सरस्वती की कर्मभूमि भी कही जाती है। जिस जगह पर यह विश्वविद्यालय स्थित है वहां का स्थान बेहद ही खूबसूरत है। इसकी स्थापना आध्यात्मिक केंद्रों के तर्ज पर की गई थी। यहाँ से गंगा के दृश्य बेहद ही लोकप्रिय लगते हैं। आप चाहे तो यहाँ घूमने आ सकते हैं। यहाँ से आपको बेहद ही शांत वातावरण का अनुभव होगा और प्रकृति की खूबसूरती देखने बनेगी। बिहार में गर्माती सियासत के बीच लालू परिवार की बढ़ी मुश्किलें। इन दिनों लालू परिवार के लिए परेशानी बढ़ती ही जा रही है। एक तरफ जहां बिहार में सरकार टूटने की हर तरफ चर्चा है, तो वहीं दूसरी तरफ इसी बीच लैंड फॉर जॉब मामले में लालू परिवार के खिलाफ राउज एवेन्यू कोर्ट ने समन जारी किया है। कोर्ट ने ईडी की चार्जशीट पर संज्ञान लेते हुए राबड़ी देवी, मीसा भारती और हेमा को समन भेजा है। साथ ही 9 फरवरी को किसी भी हालत में लालू परिवार के कई सदस्यों को अदालत में पेश होने की बात कही गई है, जिसके बाद जब लालू परिवार की परेशानी और बढ़ सकती है। मालूम हो कि ईडी ने लैंड फॉर जॉब मामले को मनी लॉन्ड्रिंग से जोड़ा था। ईडी द्वारा मामले की जांच को लेकर जो चार्जशीट जारी की गई थी उसमें पूर्व सीएम राबड़ी देवी, उनकी बेटी और राज्यसभा सांसद मीसा भारती, दूसरी बेटी हेमा यादव समेत और भी अन्य लोगों के नाम इस चार्जशीट में शामिल थे। गोपालगंज के सबैया एयरपोर्ट से जल्द शुरू होगी घरेलू विमान सेवा। अब जल्द ही बिहार में एक और एयरपोर्ट के शुरू होने की खबर सामने आई है। दरअसल यह एयरपोर्ट कोई और नहीं बल्कि गोपालगंज का सबैया एयरपोर्ट है। बीते ही दिन सांसद सह राष्ट्रीय कोषाध्यक्ष ने एयरपोर्ट की बाउंड्री के लिए नींव रखी थी। साथ ही एयरपोर्ट की जमीन की बाउंड्री के लिए पिलरिंग का काम करने के लिए शिलान्यास भी किया। उम्मीद लगाई जा रही है कि अगले वित्तीय वर्ष में यहाँ काम भी शुरू हो जाएगा। यदि ऐसा होता है तो यह एयरपोर्ट घरेलू उड़ान के लिए जल्द ही तैयार हो जाएगी, जिससे बड़े बड़े महानगरों में यहाँ के आसपास के इलाकों के लोगों को फ्लाइट भी आसानी से मिल जाएगी। इस संबंध में सांसद डॉक्टर आलोक कुमार द्वारा बताया गया है कि रक्षा मंत्रालय की तरफ से हवाई अड्डा को चालू करने के लिए सकारात्मक पहल की जा रही है।
प्रदेश के इस विश्वविद्यालय में स्मार्ट क्लास बनाने की तैयारी। बिहार के वीर कुंवर सिंह विश्वविद्यालय ने अपने विश्वविद्यालय के बच्चों को आधुनिक सुविधा से रूबरू करवाने के लिए एक नई पहल करने की घोषणा की है। दरअसल नैक मूल्यांकन को लेकर विश्वविद्यालय के स्नातकोत्तर विभागों में जहां स्मार्ट कक्षा नहीं है, वहां इसे शुरू करने की तैयारी की जा रही। बता दें कि फिलहाल विश्वविद्यालय के चार विभागों में ही बच्चों को स्मार्ट क्लास की सुविधा उपलब्ध करवाई जा रही है। बचे आठ विभाग में अभी तक यह सुविधा नहीं थी, लेकिन अब इन आठ विभागों में भी स्मार्ट क्लास बनाए जाएंगे। इसे लेकर विश्वविद्यालय मुख्यालय सभागार में पीजी विभागाध्यक्ष और अंगीभूत कॉलेजों के प्राचार्य द्वारा बैठक की गई थी, जहां नैक मूल्यांकन की तैयारी करने को लेकर निर्देश दिया गया। जहां कहा गया कि विश्वविद्यालय उन सभी चीजों की भरपाई करेगा जहां नैक मूल्यांकन में आने वाले संसाधनों की कमी है। बता दें कि जब इससे पहले बैठक हुई थी तब विश्वविद्यालय के पुस्तकालय के लिए किताब खरीदने की बात सामने आई थी। वहीं इस बार स्मार्ट क्लास बनाने को लेकर बात सामने आई है। इसे लेकर विभाग अध्यक्षों को स्मार्ट क्लास रूम में आने वाले खर्चे की डिटेल भी बैठक के दौरान मांगी गई है। जोरम के वापस सिनेमाघरों में रिलीज होने पर मनोज वाजपेयी ने जताई खुशी। मनोज वाजपेयी की फिल्में इन दिनों धूम मचा रही हैं। दरअसल उनकी फिल्म द फैबल जहां बर्लिन फिल्म फेस्टिवल में पहुंची है, तो वहीं दूसरी तरफ अकेडमी लाइब्रेरी का मुख्य संग्रह का हिस्सा जोरम की पटकथा बन चुकी है। वहीं दूसरी तरफ मनोज वाजपेयी की हाल में ही रिलीज हुई वेब सीरीज किलर सूप के लिए सकारात्मक प्रतिक्रिया भी मिल रहे हैं। आपको बता दें कि वापस से सिनेमा घरों में जोरम रिलीज होने पर मनोज वाजपेयी ने भी खुशी जताई है। उन्होंने अभी हाल में एक इंटरव्यू के दौरान कहा कि लोग आखिरकार उनकी पसंद पर ध्यान दे रहे हैं और उन्हें स्वीकार कर रहे हैं। उन्होंने अपने प्रोजेक्ट के चुनाव को लेकर कहा कि वे परियोजनाएं हैं जो मैं कई सालों से कर रहा हूं, इन परियोजनाओं पर ध्यान दिया जा रहा, इससे मुझे खुशी होती है। प्रदेश के कई हिस्सों में आज शीत दिवस की संभावना। बीते दिन प्रदेश के कई भागों में घना कोहरा छाया रहा। हालांकि पटना समेत प्रदेश के कई जिलों में गुनगुने धूप से थोड़ी बहुत राहत भी मिली। आज फिर से प्रदेश में शीत दिवस जारी रहने की उम्मीद जताई गई है। इस शीतलहर की संभावना आने वाले उनतीस जनवरी यानी कल तक की जताई गई है। मौसम विभाग के मुताबिक प्रदेश में आज का मौसम शुष्क रहने वाला है। प्रदेश के कुछ हिस्सों में भीषण शीत को लेकर ऑरेंज अलर्ट भी जारी किया गया है। वहीं मौसम विभाग के मुताबिक प्रदेश के कई हिस्सों में आज का अधिकतम तापमान 16 से 18 डिग्री और 18 से 20 डिग्री तक रहने की संभावना जताई गई है। वहीं न्यूनतम तापमान 6 से 8 डिग्री और 8 से 10 डिग्री रहने की संभावना जताई गई है। गोपालगंज से शराब तस्करी का मामला आया सामने। बिहार में शराबबंदी होने के बावजूद भी शराब तस्कर तस्करी के लिए कई नए हथकंडे अपना रहे हैं, लेकिन इन शराब तस्करों के मंसूबे को नाकाम करने के लिए पुलिस प्रशासन भी पूरी तरह से मुस्तैद है और दिन रात कई कार्रवाई कर रहा। अब इस शराब तस्करी को लेकर एक और नया मामला गोपालगंज जिले के कुचायकोट थाना क्षेत्र से सामने आया है, जहां मिली सूचना के बाद कुचायकोट थाना क्षेत्र के बगौचन पुल के नजदीक एक पिकअप से 1209 लीटर शराब को जब्त किया गया। साथ ही एक शराब तस्कर को भी इस दौरान पुलिस ने धर दबोचा। यह शराब तस्कर शराब की तस्करी हरे मिर्चे में छिपाकर करने की कोशिश कर रहा था। फिलहाल पकड़े गए आरोपी की पूछताछ कर पुलिस द्वारा उसे न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया है और आगे की कार्रवाई की जा रही है।
राजद बैठक के बाद सांसद मनोज झा का बयान आया सामने। बीते ही दिन लालू प्रसाद यादव ने राजद के विधानमंडल दल की बैठक बुलाई थी, जिसकी अध्यक्षता खुद लालू प्रसाद और तेजस्वी यादव ने की। बैठक खत्म होने के बाद राजद नेता मनोज झा का बयान सामने आया है। उन्होंने इस बैठक को बहुत ही सकारात्मक बताया। उन्होंने कहा कि इस बैठक के दौरान अलग अलग पहलुओं पर चर्चा हुई है। बैठक के दौरान अध्यक्ष लालू प्रसाद यादव से लेकर डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव, प्रदेश अध्यक्ष और सभी विधायक व विधान पार्षद भी मौजूद रहे। इस बैठक में किसी भी फैसले के लिए पार्टियों के प्रमुख लालू प्रसाद यादव को अधिकृत किया गया है। आगे उन्होंने कहा कि जिस सरकार की बुनियाद में हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष तेजस्वी जी और नीतीश जी हैं, उस सरकार को कभी हम गिराने के बारे में सोच नहीं सकते। इस सरकार ने रोजगार दिया है, अस्पतालों की कायापलट कर दी है। उस सरकार को जिसे हमने खुद बनाया है, उसे हम खत्म करने की कोशिश नहीं कर सकते। आज बिहार कांग्रेस विधायकों की बुलाई गई इमरजेंसी बैठक। बिहार में चल रहे सियासी उठापटक के बीच बीते दिन कांग्रेस ने पूर्णिया में अपनी बैठक बुलाई थी, लेकिन इस बैठक में केवल छह विधायक ही पहुंचे थे, जबकि इस बैठक में बारह विधायकों को शामिल किया जाना था, लेकिन आधे विधायक गायब रहे, जिसमें जिस वजह से बीते शनिवार की बैठक टल गई। अब इसी को लेकर पत्रकारों से बातचीत के दौरान कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष अखिलेश प्रसाद सिंह द्वारा कहा गया कि बिहार के विधायकों को रविवार को पूर्णिया बुलाया गया है। शनिवार को राहुल गांधी की यात्रा को लेकर गठित कमेटी की बैठक बुलाई गई थी, लेकिन अब रविवार को कांग्रेस के विधायकों की बैठक बुलाई गई है। आगे उन्होंने कहा कि बिहार में जो भी होगा हमारे पक्ष में होगा। अभी जो बिहार में हो रहा है उसके बारे में उन्हें कुछ पता नहीं है। वहीं कांग्रेस के टूट की खबर और बीजेपी व जदयू के बीच बढ़ती नजदीकियों को लेकर उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार अगर महागठबंधन से अलग होते भी हैं तो महागठबंधन की सेहत पर इसका कोई असर नहीं पड़ेगा। हम लोग मजबूती के साथ भाजपा के खिलाफ लोकसभा चुनाव लड़ेंगे। साथ ही आगे उन्होंने बताया कि बिहार में सभी कांग्रेस के विधायक एकजुट हैं और सभी उनके संपर्क में हैं, कोई कहीं नहीं जाने वाला है। जदयू के वरिष्ठ नेता नीरज कुमार ने राजद पर साधा निशाना। लगातार यह चर्चा देखने को मिल रही कि बिहार के सियासत में कभी भी बदलाव आ सकते हैं, नीतीश कुमार कभी भी पलटी मार सकते हैं। हालांकि जदयू की बीजेपी से बढ़ती नजदीकियों के बाद भी तेजस्वी द्वारा कहा गया कि उन्होंने गठबंधन का धर्म निभाया है और वे सीएम नीतीश का सम्मान करते हैं। साथ ही उन्होंने यह भी कहा कि बिहार में खेल होना बाकी है। अब इन सब के बावजूद भी जदयू के वरिष्ठ नेता नीरज कुमार ने राजद की निंदा कर डाली है। उन्होंने कहा कि राजद के लोग बेचैन हैं और इसकी बेचैनी का कारण भी साफ है। इन लोगों की आदत में शुमार रहा है नौकरी के बदले जमीन लेना। आगे उन्होंने कहा कि दो लाख पंद्रह हजार शिक्षकों की बहाली जो तय सीमा में माननीय नीतीश कुमार जी के नेतृत्व में हुआ है, जिसमें न पदस्थापना में इनकी चली और न ही नौकरी देने में, तो स्वाभाविक है अनर्गल प्रलाप कर रहे हैं।
बिहार में सियासी उठापटक के बीच सपा और कांग्रेस में सीट बंटवारे को लेकर आए आई ये बयान। बिहार में जारी सियासी गर्माहट के बीच अब उत्तर प्रदेश में कांग्रेस और सपा के बीच भी थोड़ी बहुत तकरार देखने को मिल रही। दरअसल सपा के मुखिया अखिलेश यादव ने यूपी में 11 लोकसभा सीटें कांग्रेस को देने का ऐलान किया था। अब इसे लेकर कांग्रेस ने वरिष्ठ नेता जयराम रमेश का बयान सामने आया है। उन्होंने कहा है कि पार्टी के वरिष्ठ नेता अशोक गहलोत और समाजवादी पार्टी प्रमुख अखिलेश यादव के बीच सीट बंटवारे पर बातचीत चल रही है। अभी तक इसे लेकर कोई फॉर्मूला तय नहीं हो पाया है। जब कोई फॉर्मूला तय हो जाएगा तब बताया जाएगा। आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश में 80 लोकसभा सीटें मौजूद हैं। इन सीटों पर अप्रैल मई के महीने में चुनाव होने वाले हैं। दूसरी पारी में इंग्लैंड ने बनाई इतने रनों की बढ़त, बुमराह और अश्विन का धमाका। भारत और इंग्लैंड के बीच खेले जा रहे पांच मैचों की टेस्ट सीरीज के पहले मैच के तीसरे दिन भारत ने 436 रन बनाए और 190 रन की बढ़त हासिल कर ली है। जहां जो रूट ने चार विकेट, रेहान अहमद और टॉम हार्टली ने दो विकेट लिए। वहीं तीसरे दिन दूसरी पारी में इंग्लैंड ने छह विकेट के नुकसान पर 316 रन बनाए हैं। जहां दूसरी पारी में इंग्लैंड ने 126 रनों की बढ़त हासिल की है। वहीं ओली पॉप ने इंग्लैंड की तरफ से 208 गेंदों में 148 रन बनाए। वहीं इंग्लैंड की दूसरी पारी में अश्विन ने इंग्लैंड के ओपनर बल्लेबाज जैक क्रोली का पहला विकेट झटका, जिसके बाद बुमराह ने बेन डकैत को सैंतालीस रनों पर और जो रूट को दो रनों पर ही ढेर कर दिया। वहीं अश्विन ने बेन स्टोक्स को छह रनों पर आउट कर दिया। इंग्लैंड की दूसरी पारी में बुमराह और अश्विन ने दो दो विकेट और जडेजा और अक्षर ने एक एक विकेट हासिल किए हैं। भारत के इतिहास में आज की तारीख है बेहद खास। पश्चिम बंगाल में कलकत्ता मेडिकल कॉलेज 1835 में शुरू हुआ था। चौधरी रहमत अली खान ने 1933 में मुस्लिम लीग की स्थापना की मांग के तहत अलग राष्ट्र के लिए पाकिस्तान का नाम सुझाया था। न्यायाधीश हीरालाल कानिया ने 1950 में उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश का पद संभाला था। एचएमटी घड़ियों की पहली फैक्ट्री 1961 में बेंगलुरु में शुरू की गई थी। भारत के पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी हत्याकांड में 26 अभियुक्तों को उन्नीस सौ अंठानवे में मृत्युदंड दिया गया था। भारत में पहली बार 28 जनवरी साल 1999 को संरक्षित भ्रूण से मेमने का जन्म हुआ था। भारत ने 28 जनवरी साल 2000 को अंडर 19 के युवा वर्ल्ड कप क्रिकेट के फाइनल में श्रीलंका को बुरी तरह हराया था। पंजाब केसरी के नाम से मशहूर और भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के नेता लाला लाजपत राय का पंजाब में जन्म 1865 में हुआ था। भारतीय सेना के पहले भारतीय सेनाध्यक्ष फील्ड मार्शल के एम करियप्पा का जन्म 1899 में हुआ था। 28 जनवरी डेटा संरक्षण दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। आज के वायरल खबर में हम बात करेंगे आधार कार्ड से 2% ब्याज पर मिलने वाले इस लोन के बारे में। सोशल मीडिया के इस जमाने में कई खबरें वायरल होती हैं, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। अब इसी कड़ी में एक और मैसेज लोगों के बीच वायरल हो रही।
इस वायरल मैसेज में दावा किया जा रहा है कि पीएम योजना के तहत आधार कार्ड से दो प्रतिशत सालाना ब्याज पर लोन दिया जा रहा, लेकिन जब हमने इस खबर की पड़ताल की तो हमने पाया कि यह खबर पूरी तरह से फर्जी है। पीआईबी फैक्ट चेक ने भी अपने आधिकारिक वेबसाइट पर इस खबर को लेकर पोस्ट शेयर किया है। इस पोस्ट हुए मैसेज में लिखा गया था कि प्रधानमंत्री योजना आधार कार्ड लोन दो प्रतिशत ब्याज और पचास प्रतिशत माफ, साथ ही कॉल के लिए एक नंबर भी दिया गया था। पीआईबी की टीम द्वारा कहा गया कि ऐसे फर्जी संदेश को शेयर ना करें, ना नहीं तो इससे आपकी निजी जानकारी चुराने के प्रयास किए जा सकते हैं। ऑनलाइन शॉपिंग के दौरान इन बातों का रखें ख्याल। इन दिनों ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से शॉपिंग करने का चलन बढ़ता ही जा रहा, लेकिन ऑनलाइन शॉपिंग के दौरान आपको कुछ खास चीजें ध्यान रखने की भी जरूरत है, नहीं तो आप आसानी से फ्रॉड का शिकार हो सकते हैं। इसलिए आइए आज हम आपको बताते हैं कि ऑनलाइन शॉपिंग के दौरान यदि फ्रॉड से बचना है तो आपको किन चीजों का खास ख्याल रखना होगा। ऑनलाइन शॉपिंग करते वक्त आपको सबसे पहले वेबसाइट का सही चयन करना होगा। जब भी शॉपिंग करें तो किसी विश्वसनीय ऑनलाइन वेबसाइट से ही करें। यदि आप ऑनलाइन पेमेंट के दौरान साइट को सेफ नहीं समझ रहे तो हमेशा कैश ऑन डिलीवरी के ऑप्शन को ही चुनें। जब भी आप किसी भी चीज़ को ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से ले रहे हैं तो इस दौरान जरूरी है कि आप इसके रिव्यू और रेटिंग पर नज़र जरूर रखें। साथ ही सामान खरीदने के लिए पहले रिटर्न पॉलिसी को भी चेक कर लें, नहीं तो किसी कारण से इसे वापस लौटाने पर परेशानी हो सकती है। अब IGNOU क्षेत्रीय भाषाओं में करवाएगा कोर्स। अभी हाल में ही गणतंत्र दिवस के अवसर पर विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर नागेश्वर राव ने छात्रों और क्षेत्रीय केंद्रों के कर्मचारियों को संबोधित करते हुए कहा कि IGNOU ने क्षेत्रीय भाषाओं में कार्यक्रमों का अनुवाद करने की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम उठाया है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अनुरूप IGNOU ने न केवल भारतीय भाषाओं, कला और संस्कृति को बढ़ावा देता है, बल्कि कश्मीरी, नेपाली और मैतेई लोन में स्टैंड अलोन पाठ्यक्रम भी प्रदान करता है। उन्होंने बताया कि IGNOU ने शैक्षणिक सत्र 2024 से 19 कोर्स में चार वर्षीय स्नातक डिग्री कार्यक्रम शुरू कर दिया है। अब छात्र राष्ट्रीय शिक्षा नीति के तहत दाखिला ले सकेंगे। इस नए प्रारूप के तहत एक साल के बाद प्रमाण पत्र, दो साल के बाद डिप्लोमा, तीन साल के बाद डिग्री और चार साल के बाद ऑनर्स की डिग्री उपलब्ध होगी। IGNOU ने पहली बार इस प्रारूप में दाखिला शुरू करेगा। नौकरी के बदले जमीन के मामले में Sushil Modi ने लालू परिवार पर खड़े किए सवाल। नौकरी के बदले जमीन मामले पर कोर्ट ने लालू परिवार के कई सदस्यों को 9 फरवरी को अदालत में उपस्थित होने को लेकर समन जारी किया है। अब इसी बयान को लेकर राज्यसभा सांसद Sushil Modi का बयान सामने आया है। उन्होंने कहा कि नौकरी के बदले जमीन मामले में विशेष न्यायालय के संज्ञान लेने में राबड़ी देवी, मिसा यादव सहित नौ आरोपियों को कोर्ट में 9 फरवरी को उपस्थित होने का समन मिलने पर लालू प्रसाद को बताना चाहिए कि सच क्या है। ईडी के आरोप पत्र में न्यायालय के समक्ष ठोस प्रमाण पत्र रखे गए हैं, इसलिए लालू प्रसाद और तेजस्वी यादव को राजनीतिक बयान देने के बजाय तथ्यपरक जवाब देने चाहिए। आगे उन्होंने सवाल खड़े करते हुए कहा कि तेजस्वी यादव बताए कि वे दिल्ली में न्यू फ्रेंड्स कॉलोनी के 150 करोड़ के मकान के डी दस अठासी के मालिक कैसे बन गए और कौन है हृदयानंद चौधरी जिन्होंने रेलवे में ग्रुप डी की नौकरी के बदले अपनी कीमती जमीन राबड़ी देवी और हेमा यादव को गिफ्ट कर दी है।
बिहार सरकार किसानों को मधुमक्खी पालन के लिए दे रही नब्बे फीसदी तक की सब्सिडी। प्रदेश के किसानों को बढ़ावा देने के लिए बिहार सरकार द्वारा कई स्कीमें चलाई जा रही ताकि उनकी आर्थिक स्थिति में सुधार की जा सके। किसानों के लिए चलाई जा रही कई योजनाओं में से ही एक है मधुमक्खी पालन योजना। इस योजना के तहत प्रदेश सरकार पचहत्तर फीसदी से लेकर नब्बे फीसदी तक की सब्सिडी देती है। प्रदेश में यह योजना एकीकृत बागवानी विकास मिशन योजना के तहत चलती है। जो लोग सामान्य वर्ग से अपना संबंध रखते हैं उन्हें इस योजना के तहत मधुमक्खी के छत्ते और पेटी पर पचहत्तर फीसदी और एस सी एस टी समुदाय के लोगों को नब्बे फीसदी तक की छूट दी जाएगी। इस योजना का लाभ लेने के लिए किसान का आधार कार्ड, पैन कार्ड, खेत की कागजात, mobile number, bank account detail, आय प्रमाण पत्र, जारी जाति प्रमाण पत्र और निवास प्रमाण पत्र होना जरूरी है। इससे संबंधित किसी भी तरह की जानकारी के लिए आप horticulture dot Bihar dot G O V dot in पर जाकर देख सकते हैं। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल पूछेंगे और उसके जवाब बताएंगे जो कि जो कि बीपीएससी, बिहार पुलिस दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, current affairs और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांच सवालों में आपने कितना सही उत्तर दिया ये हमें कमेंट करके जरूर बताएं। तो हमारा पहला सवाल है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहां पर उन्नीस हजार करोड़ रुपए से भी अधिक के अनेक विकास परियोजनाओं का उद्घाटन किया है? ऑप्शन ए है बुलंदशहर, ऑप्शन बी है आगरा, ऑप्शन सी है मोतिहारी, ऑप्शन डी है रक्सौल। इसका सही उत्तर है बुलंदशहर। हाल ही में किस पार्क में दुर्लभ गोल्डन टाइगर देखा गया है? ऑप्शन ए है kaimur वन्य अभ्यारण्य, ऑप्शन सी है Valmiki tiger reserve, option C है Kaziranga national park, option D है इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है काजीरंगा नेशनल पार्क। किस दिग्गज भारतीय अभिनेता को पद्म भूषण पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा? Option A Amitabh Bachchan, option B है ऋतिक रोशन, ऑप्शन सी है अनिल कपूर, ऑप्शन डी है मिथुन चक्रवर्ती। इसका सही उत्तर है मिथुन चक्रवर्ती। किस वेद में बिहार के निवासियों को कीकट कहा गया है? ऑप्शन ए है ऋग्वेद, ऑप्शन बी है यजुर्वेद, ऑप्शन सी है सामवेद, ऑप्शन डी है अथर्ववेद। इसका सही उत्तर है ऋग्वेद। निम्नलिखित में से कौन सा विद्रोह बिहार में सर्वप्रथम हुआ था? ऑप्शन ए है कोल विद्रोह, ऑप्शन बी है संथाल विद्रोह, ऑप्शन सी है भूमिज विद्रोह, ऑप्शन डी है मुंडा विद्रोह।
इसका सही उत्तर है कोल विद्रोह। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया उनके नाम है समित यादव, विकास दास, अरसद अंसारी, हलेश्वर कुमार, रंजीत मिश्रा, रवि कुमार राज, रिया रानी, जितेंद्र ठाकुर, धीरेन्द्र कुमार, कौशलेंद्र कुमार सिन्हा, राजकिशोर महतो, राजेश कुमार, गोनर शर्मा। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके क्षेत्र की लोकल भाषा क्या है? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना, अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।